So hi everyone, this is Saurabh Thakur और आज हमारा ये तीसरा लेक्चर है Virginia Woolf पे। तीसरा लेक्चर Virginia Woolf पे नहीं है, ये लेक्चर Virginia Woolf पे है, तीसरा लेक्चर है Feminism का, ठीक है। तो Feminism पे मैं दो लेक्चर्स बना चुका हूं, वो देख लेना जिसने नहीं देखा है। आज हम बात करेंगे Virginia Woolf की, क्योंकि Virginia Woolf भी एक ऐसी राइटर थी जिनका काफी काफी जो इन्फ्लुएंस रहा है Feminism पे, ठीक है। तो आज हम क्या करेंगे इस वीडियो में, मैं Feminism के पर्सपेक्टिव से तो बात करूंगा ही करूंगा, और इसमें क्या करेंगे ना, सब कुछ ही कवर कर लेंगे, Virginia Woolf का सब कुछ ही कवर कर लेंगे, मतलब कि उसकी लाइफ, उसके वर्क्स और उसका जो क्रिटिकल जो उसके व्यूज है, आइडियाज है, इस वीडियो में ध्यान से समझना। Virginia Woolf आज पूरा समझ में आ जाएगा, दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी फिर, ठीक है। जितना मैं पढ़ाऊंगा बस उतना ध्यान रखना है। अब मेन बात यह है, चैनल के अबाउट सेक्शन, सेक्शन में जाओ, मेरे बारे में जानना है अगर तो, और इंस्टाग्राम पे फॉलो करो Dana Multitasker. और दूसरी बात यह है कि प्लेलिस्ट में जरूर जाओ, जब भी आप कोई भी आपको वीडियो चाहिए प्लेलिस्ट में जाओ, टॉपिक वाइज सर्च करो और देखो आपको कौन सी वीडियो की जरूरत है और उस लेक्चर को देखो और मजे लूटो जिंदगी के। <laughs> चलो, तो Virginia Woolf की अगर मैं बात करूं तो 1882 में ये पैदा हुई, 1941 में मर गई, मर नहीं गई बल्कि इसने खुद को मार दिया। कैसे मारा वो बताऊंगा। अब जो ये है, एक चीज आपने याद रखनी है, जेम्स जॉयस भी जो राइटर था, ये ट्वेंटी सेंचुरी की हम बात कर रहे हैं ना, तो उनकी भी सेम है बिल्कुल। जेम्स जॉयस भी 1882 में पैदा हुआ था और 1941 में मरा था, इससे आपने ध्यान रख लेना 1941 में। चलो, तो Virginia Woolf के पहले हम इसकी अपनी लाइफ की बात करेंगे कि वैसे तो बहुत सारे बच्चे थे इसके मम्मी पापा, पापा के। इनके पापा का नाम था लेस्ली, लेस्ली स्टीफन। अब लेस्ली स्टीफन का अगर आपने नाम नहीं सुना होगा तो आपको सुनने की बहुत जरूरत है, और अगर आपने सुना है तो समझ जाओ कि लेस्ली स्टीफन भी एक अच्छा राइटर था, फिलोसोफर, क्रिटिक जो भी था, अच्छा था। मतलब कि Virginia Woolf का जो परिवार था उसे एक अच्छी, मतलब अच्छा बैकग्राउंड मिल गया उसे, ठीक है, लिखने के लिए, ठीक है। तो लेस्ली स्टीफन जो है उसके पापा थे, वो भी राइटिंग में काफी इन्वॉल्व थे और उनके काफी कॉन्टेक्ट्स थे। फिर Virginia Woolf ने क्या किया, Virginia Woolf ने शादी कर दी लियोनार्ड वुल्फ से, ठीक है, इसीलिए ये Virginia Woolf वो भेड़िए से याद रखना है आपने, लेकिन स्पेलिंग का आपने ध्यान रखना है, W double O L F है, ठीक है, ठीक है, ई नहीं है लास्ट में, कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ई है, ई नहीं है, याद रखना है आपने। तो लेस्ली स्टीफन पापा थे और लियोनार्ड वुल्फ जो थे वो पति थे। अब लेस्ली स्टीफन की जब डेथ हो गई तो लेस्ली स्टीफन की जो फैमिली थी वो ब्लूम्सबरी में शिफ्ट हो गई और वहां पर जाके उन्होंने क्या किया कि कुछ और इंटेलेक्चुअल्स के साथ वो मिले, कुछ पेंटर्स थे, कुछ फिलोसफर्स थे, उनके साथ मिलके उन्होंने ब्लूम्सबरी ग्रुप बनाया, ठीक है, ब्लूम्सबरी ग्रुप। अब इस ब्लूम्सबरी ग्रुप को आपने पढ़ लेना, इसमें कौन कौन से राइटर्स थे, 6-7 राइटर्स थे। अब इसमें मैं बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो ब्लूम्सबरी ग्रुप आपने याद रखना है कि स्टीफन फैमिली का ही एक इनिशिएटिव था, ठीक है। वो कुछ और लोग थे, कुछ इंटेलेक्चुअल्स थे जिनके साथ मिलकर उन्होंने ये ब्लूम्सबरी ग्रुप बनाया और इसमें काफी इंटेलेक्चुअल्स लोग थे। अब यहाँ पे क्या होता है कि लियोनार्ड वुल्फ भी राइटिंग से रिलेटेड था, ये भी राइटर था, एक इस, इसके भी इस, इसी फील्ड का बंदा था। तो इन्होंने क्या किया, जब इनकी शादी हुई Virginia Woolf की, शायद थर्टीन फोर्टीन या 15 में शादी हुई। ये ये इंपॉर्टेंट नहीं है कब शादी हुई, इंपॉर्टेंट क्या है कि इन्होंने शादी के बाद क्या किया। <laughs> एक तो वो है जो सब करते, लेकिन ये एक चीज है जो कोई कोई करता है। 1917 में इन्होंने होगार्थ प्रेस, होगार्थ प्रेस की शुरुआत की, जिसमें इसके खुद के भी वर्क्स पब्लिश हुआ करते थे, ठीक है। याद रखना 1917 में कपल ने, Leonard Woolf and Virginia Woolf ने क्या ये किया, ठीक है, होगार्थ प्रेस को इन्होंने स्टार्ट किया, उसमें काफी वर्क्स पब्लिश हुआ करते थे। तो उसमें जो पहला नॉवल है द वोएज आउट 1915 में Virginia Woolf का, वो भी इसी में आया। और होगार्थ प्रेस बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आपने ये याद रखना है। अब क्या था कि Virginia Woolf की फैमिली में क्या प्रॉब्लम थी कि इसके जो माता जी थे, तो मम्मी क्या थे कि मम्मी एक उस टाइम विक्टोरियन एज समझ लो आपकी खत्म हो रही थी, लेकिन 1882 में अगर पैदा हुई है, 1901 तक चली है वो विक्टोरियन एज, तो ये कहीं ना कहीं पार्ट थी उसका। तो इसके जो माता जी थे, मम्मी थे, वो एक बिल्कुल परफेक्ट एक विक्टोरियन वुमन थी। विक्टोरियन एज में क्या था कि उसमें बहुत सारी चीजें थी कि बहुत सारे स्टीरियोटाइप्स थे, ठीक है, कि वुमन को ऐसे रहना है, वुमन को वैसे रहना है, उनको गंदे कपड़े नहीं पहनने हैं, किसी आवारा लड़के के साथ नहीं घूमना है, बहुत प्रेजुडिसेस थे उस एज में, ठीक है, बहुत प्रूडिश एज थी, ठीक है, कॉम्प्रोमाइजेस भी काफी थे। तो अब क्या था कि जब डेथ हो जाती है, शायद कुछ ही साल बाद, 1882 के कुछ ही साल बाद, छोटी सी थी Virginia Woolf, डेथ हो गई इसकी मम्मी की। तो अब क्या था कि लेस्ली स्टीफन जो था वो चाहता था कि वो जो एक स्पेस है इसकी मां का, वो कौन फिलअप करे, Virginia Woolf. अब क्या था कि जितने भी जो भी एक्सपेक्टेशंस थी एक वुमन से, एक विक्टोरियन वुमन से, वो Virginia Woolf पे आ गई, ठीक है। तो Virginia Woolf को बहुत ठीक नहीं लगता था ये सब, मतलब कि एक एक बैड फादर बन गया था एक हिसाब से, ठीक है। तो इस पे काफी बंदिशें लगा दी गई कि कभी कर अपनी बंदिशों की शाम मेरे नाम तुझे आजाद कर दूंगा। <laughs> लेकिन ये तो एक लवर ही कह सकता है ना, लेकिन ये तो पापा थे, वैसे तो पापा भी प्यार करते हैं बच्चों को, लेकिन पापा ने ऐसा नहीं बोला, पापा ने बोला अब होती है एक्सपेक्टेशंस है ना, तो वो वो पूरी कर रही थी बेचारी जैसे जैसे दिल पे पत्थर रख के, है ना। अब क्या है कि जब ये सब हुआ, अब भूल ही गया मैं इसके बाद क्या बताना था। लेस, लेस्ली स्टीफन Virginia Woolf को वो एक्सपेक्ट कर, हाँ फिर क्या हुआ कि इसके कुछ कजन्स थे, ठीक है, भाई थे कुछ, इसके स्टेप ब्रदर्स भी थे, उनको अच्छी एजुकेशन दी गई, उनको कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी पढ़ने के लिए भेजा, ठीक है। लेकिन Virginia Woolf को घर पे पढ़ाया गया, ऐसा नहीं है कि इसे पढ़ाया नहीं गया। Even Leslie Stephen encourage her to write and study, ठीक है, एनकरेज किया, लेकिन अलग तरीके से, घर में, घर में एजुकेशन दी गई अपने पास, और प्राइवेट ट्यूशन के थ्रू इसको पढ़ाया गया, इसको कॉलेज नहीं भेजा गया, यूनिवर्सिटी नहीं भेजा गया। हालांकि फिर भी थोड़ी बहुत इसने पढ़ाई की, उसके बाद इसने लिखा, बहुत सारे वर्क्स लिखे, और आज इसके कई जगह स्टैचूज भी लगे हैं और कई कॉलेजेस के नाम भी Virginia Woolf के नाम पे है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हुई। अब इसी से रिलेटेड Feminism आ रहा है हमारा कि इसी से रिलेटेड जो बंदिशें इस पे लगाई गई, इन्हीं बंदिशों से इसका जो खून है वो खौल उठा, ठीक है। तो अब जैसे आप वो, अगर हम उस ड्रामा की बात करें who is afraid of Virginia Woolf, उसमें मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, बहुत सालों पहले बनाई है, उसकी समरी अच्छे से समझाई है। तो आप ये कह सकते हो कि who is afraid of Virginia Woolf एक हिसाब से डरते थे इससे लोग, जो स्टाइल इसका लिखने का था, जिस तरीके से ये लिखा करती थी, तो एक हिसाब से खौफ था राइटर्स में कि ये कुछ भी लिख सकती है और मतलब कि रिवोल्ट करती थी एक हिसाब से जो भी राइट्स है विमेन के उनका, ठीक है। अभी बताएंगे, सारी चीज़ों की बात होगी कैसे करती थी। तो ये तो हो गई इसकी पर्सनल लाइफ। अब, अब धीरे धीरे क्या हुआ, एंड ही कर देते इसकी लाइफ को, है ना। धीरे धीरे क्या हुआ कि 1882 में पैदा हुई, उसके बाद ये एक डिसऑर्डर से जूझ रही थी, डिप्रेशन था वो, उससे जूझ रही थी। एक बात याद रखना, जितने भी राइटर्स होते हैं ना, आर्टिस्ट लोग, ये आधे तो पागल होते हैं, साइको होते हैं। कोई आर्टिस्ट है, कोई सिंगर है, कोई डांसर है, कोई पोएट है, जो लोग जितने ज्यादा क्रिएटिव होते हैं ना, उनका दिमाग उतना हजारों लाखों जगह जाता है, ठीक है। हजारों लाखों जगह जाता है तो दिमाग में बहुत लोड पड़ता है, लोड पड़ता है तो उससे आदमी पागल हो जाता है। तो इसको भी ये डिसऑर्डर था। तो इसने क्या किया कि 1941 वैसे तो दो बार ये सुसाइड अटेम्प्ट्स भी कर चुकी थी। मैंने लास्ट लेक्चर में बताया मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट ने भी दो सुसाइडल अटेम्प्ट्स किए थे, तो Virginia Woolf के भी दो हो गए थे। तो तीसरे में ये इसने क्या किया, river Ouse, Ouse, O U S E, river Ouse जो थी उसमें खुद इसने छलांग मार दी। और मैंने ये भी सुना है कि इसने अपने पाँव में, ये पाँव, ये पाँव है, ठीक है, इस पाँव में इसने पत्थर बांध दिए थे, ठीक है, पत्थर बांध दिए थे इसीलिए कि ये वो ऊपर ना आ पाए, मर जाए, डूब जाए, है ना। तो देखो कितनी दर्दनाक मौत। अगर हम सिल्विया प्लैथ की बात करें तो ओवन में ही सिर घुसा दिया। बहुत हिम्मत वाली होती थी औरतें सच में, तभी तो आज इनका नाम है। कुछ इन्होंने अलग किया ना हटके। अलग का मतलब ये नहीं कि आप सुसाइड करो, पर कुछ करके सुसाइड करो, ठीक है। और सुसाइड भी कोई ऐसी होनी चाहिए कि लोग याद करें, ठीक है जी। तो अब हमारी Virginia Woolf की तो हो गई डेथ। अब डेथ से पहले ये हमें क्या क्या देकर गई, हमें उस बारे में बात करनी है ना। डेथ से पहले इसने हमें बहुत सारे नॉवेल्स दिए हैं, नॉन फिक्शन वर्क्स दिए। सबसे पहले तो मैं फेमिनिस्टिक पर्सपेक्टिव से इसकी बात करूंगा, है ना। तो फेमिनिस्टिक पर्सपेक्टिव से जो इसके वर्क्स है, सबसे बड़ा नाम आता है A Room of One's Own, ठीक है, A Room of One's Own 1929, बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है। अब इसमें इसने एक लाइन बोली है कि a woman needs money and a room of her own if she is to write fiction. कि एक वुमन जो है उसे सबसे पहले तो चाहिए क्या, पैसा। पैसा, यह है पैसा। आप इंडियन से, इंडियन से तो लो रुपी हो गया। सबसे पहली चीज है मनी। अगर आपके पास money is power, power is freedom, freedom is bliss, है ना। तो ये कहती है कि सबसे पहले एक वुमन को पैसा होना बहुत जरूरी है। दूसरी चीज, उसके पास एक अपना खुद का कमरा होना चाहिए। और वो कमरा कब होगा, जब वो इतने बड़े घर की होगी, इतनी अमीर होगी तभी होगा ना कमरा, ऐसे कैसे होगा। तो बात यह है कि अगर हम गरीब हैं तो गरीब लोग तो एक ही घर में रहते हैं, कई लोग एक ही घर में, उसी में किचन। मैं अपनी बात करूं तो दादा दादी मेरे जहां रहते थे ऊपर बहुत हाइट में, जंगल में उन्होंने घर लगाया था, जमींदारा था वहां पे, जमीन थी। तो हमारे वहां क्या है कि एक ही किचन होती थी बड़ी सी, उसी में ही सोना, उसी में ही खाना, सब कुछ, है ना। तो जिसके पास पैसा नहीं होगा उस पास रूम भी कैसे होगा। तो अगर आप चाहते हो कि आपको लिखना है, जिंदगी में कुछ करना है, तो सबसे जरूरी चीज है पैसा, फिर है रूम, ठीक है, अगर आपने लिखना है। और दूसरी चीज है एजुकेशन की भी ये बात करती है। वैसे तो एजुकेशन की बात मैंने आपको बताया था मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट बहुत करेगी, लेकिन ये भी एजुकेशन की बात करेगी, बट मेनली ये पैसा और कमरा, आज़ादी, ठीक है। पैसा है एजुकेशन, पैसा है तो एजुकेशन होगी, एजुकेशन होगी तो आपके पास आज़ादी होगी, आज़ादी होगी तो आप लिखोगे कुछ ना कुछ, है ना, और आगे बढ़ोगे ज़िंदगी में। अगर नहीं होगा तो आप नहीं बढ़ पाओगे। चलो अब इस वर्क के बारे में हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं ना। इसमें इसने एक fictional character Judith Shakespeare, Judith Shakespeare जो है, इसमें एक, एक इसने फिक्शनल कैरेक्टर की बात की है। इसने कहा है कि जुडिथ शेक्सपियर जो थी ये शेक्सपियर की बहन थी। अब शेक्सपियर तो बताने की जरूरत नहीं है कौन था, है ना, पापा जी है वो तो हमारे इंग्लिश लिटरेचर के प्रैक्टिकली। तो जुडिथ शेक्सपियर जो थी वो, जुडिथ में भी लगा देता हूं अलग से, जुडिथ शेक्सपियर जो थी वो क्या थी, शेक्सपियर की बहन। लेकिन क्या हुआ कि उसमें क्वालिटीज बराबर थी, जुडिथ को भी उतना ही टैलेंट था, शेक्सपियर को भी उतना ही टैलेंट था, लेकिन जुडिथ के टैलेंट को घर वालों की तरफ से प्रमोट नहीं किया गया। जहां पर उसे स्कूल जाना था उसे घर में रखा गया कि तू घर का काम कर। पिछली वीडियो में मैंने बताया कि मेरे मम्मी के साथ भी ऐसा हुआ है, तो मुश्किल से एट नाइन पास कर पाए वो, कि तू घर का काम कर, तू शादी कर, ऐसा कर वैसा कर। उसे बंदिशें लगाई गई, जैसी कि बंदिशें Virginia Woolf पर भी थी कि तुम पढ़ोगे नहीं, तुम बाहर नहीं जाओगे, तुम यहीं पढ़ोगे, ठीक है। और शेक्सपियर जो था उसको आज़ादी मिली कि हाँ तू जा, तू पढ़। जब ये घर में काम कर रही थी, ये गाय चरा रही थी, तो शेक्सपियर पढ़ाई कर रहा था। फिर धीरे धीरे क्या हुआ कि जुडिथ ने रिवोल्ट करना शुरू कर दिया कि मुझे भी पढ़ना है, मुझे भी पढ़ना है। तो फिर इस, इसको फिर मारा गया। फिर इसकी शादी करा रहे थे ज़बरदस्ती, ठीक है। तो जब शादी ज़बरदस्ती करा रहे थे तो इसने मना किया, मना किया कि मैं शादी नहीं करूंगी, शादी नहीं करूंगी। फिर इसके घर वालों ने फिर इसका रिमांडा किया, इसको बहुत मारा, शादी नहीं करेगी, हम, हम देखते कैसे नहीं करती तो शादी, ठीक है। तो आजकल भी बहुत घरों में ऐसा होता है, ये घर घर की कहानी है कि लड़कियां जब शादी नहीं करती तो ऐसी सिचुएशंस आ जाती है, ठीक है। लेकिन उसी बीच क्या हो रहा था कि जो शेक्सपियर इसका भाई था वो अपनी जो लेगेसी बना रहा था। लास्ट में क्या किया जुडिथ ने, दुखी आके इसने आत्महत्या कर ली, ठीक है। फांसी लग रही है ना, ये फांसी ऐसी होती है ना फांसी। तो फांसी मुझे नहीं पता कैसे की इसने सुसाइड पर, ये तो मैं ऐसी बना दिया है ना। तो जुडिथ ने क्या है लास्ट में सुसाइड कर लिया। ये एक फिक्शनल कहानी है जो Virginia Woolf और रूम ऑफ वंस ओन में बता रही है। सिर्फ एक कंपैरिजन कर रही है कि लड़के को जो फैसिलिटीज मिलती है वो लड़कियों को नहीं मिलती, ठीक है, वो लड़कियों को नहीं मिलती। इसीलिए जो रियल टैलेंट है, लड़कियों में भी जो टैलेंट है वो बाहर नहीं आ पाता और लड़के जो है अपनी लेगेसी बनाते चले जाते। आ गया ना फेमिनिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू, है ना। इसमें एजुकेशन की भी बात भी कर रही है और इसकी बात भी कर रही है। आप इसमें इसने बहुत सारे राइटर्स की भी बात की है, उनके करियर की, और राइटर्स कौन है, राइटर्स भी विमेन है, है ना, विमेन राइटर्स की बात की है इसने।
इसके बाद मैं आपको इसके वर्क्स बताऊंगा और हर वर्क में किस बारे में ये बात कर रही है वो भी बताऊंगा, है ना। चैन से सुकून से बने रहो आप मेरे साथ। ज़्यादा बोर हो रहे हो रहे हो तो शायरी सुना देता हूँ। शायरी क्या है कि हमें पता था, हमें पता था कि हाथ में कुछ नहीं लगने वाला, हमें पता था कि हाथ कुछ नहीं लगने वाला, पर हमें तो बर्बाद भी शिद्दत से होना था, है ना। तो ऐसे बर्बाद होते हैं हम प्यार में। चलो तो ये हो गई, अब आप चुस्त हो जाओ और आगे हम चलते हैं। अब मैं भूल जाता हूँ बीच में कि मैं पढ़ा क्या रहा था, ये शायरी ना मेरे को बीच में रखनी नहीं चाहिए। A room of one's own, इसमें हमने बात की एजुकेशन की, उसके बाद की जुडिश। हाँ, तो इसमें इसने कुछ राइटर्स जैसे कि ब्रॉन्टे सिस्टर्स है, है ना, ब्रॉन्टे सिस्टर्स, जेन ऑस्टन दीदी जी, जेन ऑस्टन के बारे में सभी लोग जानते हैं, बहुत तकड़ी नॉवलिस्ट थी। इसमें एन फिंच भी आ जाएगी, Winchilsea, W I N C H I L C S E A, Lady Winchilsea या काउंटेस ऑफ विंचलसी, कुछ ऐसा नाम है, ये भी इसमें है, ठीक है। फिर जॉर्ज इलियट को हम कैसे भूल सकते हैं, जॉर्ज इलियट जिसने कि अपना नाम बदलना पड़ा, मैरी एन एवंस इसका नाम था, सिर्फ इसीलिए नाम बदलना पड़ा कि लोग विमेन के जो वर्क्स को है वो नहीं पढ़ेंगे, वो सिर्फ मैन के वर्क को पढ़ेंगे, इसलिए नाम ही मर्द वाला रख दिया, ठीक है। Bronte sister, Jane Austen, Anne Finch, Winchilsea, George Eliot, ये अभी आप याद रख लो। इनकी लाइफ्स के बारे में बात की इसने, लाइफ्स की कि कैसे कैसे इनका, हाँ, आफ्रा बेन, आफ्रा बेन भी एक बहुत ही अच्छी राइटर थी और ये भी फेमिनिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से इसने काफ़ी बात की है। ओरोनुकु, ओरोनुकु इसका बहुत फेमस वर्क है ना, तो पढ़ लेना अगर वक्त मिले, वक्त क्या पढ़ना ही पड़ेगा अगर नेट जेआरएफ निकालना है, है ना। तो इन सारी चीज़ों की बात की इन्होंने इस, इस वर्क में, तो आप समझ गए हो कि इसका फेमिनिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। ये कह रही है कि पैसा होना चाहिए, विमेन को पर्टिकुलर राइट्स होने चाहिए, पढ़ाई के राइट्स होने चाहिए और उनको फ्रीडम होनी चाहिए, उनका एक अपना रूम होना चाहिए, तभी वो पढ़ सकती है। वो दूसरों को मोटिवेट कर रही है, ठीक है, पढ़ने के लिए। चलो जी, ये आप याद रख लो। अब चलते हैं हम वर्क्स पे चलते हैं, ठीक है। वर्क्स में मैं साथ साथ समझाऊंगा क्या है। ये तो नॉन फिक्शन वर्क था इसका, a room of one's own, ठीक है। तो अब इसका एक और नॉन फिक्शनल वर्क है mister, mister Bennet and Mrs Brown, 1924। 1924 में ये नॉन फिक्शनल वर्क आया, के हिसाब से ऐसे समझ लो। तो इसमें क्या था कि एक मिस्टर बेनेट, आर्नल्ड बेनेट की बात है ये, आर्नल्ड बेनेट एक फेमस राइटर थे, तो उन्होंने क्या किया कि इसका एक वर्क था जैकोब्स रूम, ठीक है, 1922 में जो आया है, उसको एक रिव्यू दिया इन्होंने, उस पर एक रिव्यू लिखा। अब आर्नल्ड बेनेट ने उसमें क्या बात बोली कि Virginia Woolf ने जो भी कैरेक्टर्स बनाए वो सर्वाइव नहीं कर पाए, ठीक है। तो अगर कैरेक्टर ही सर्वाइव नहीं कर पा रहे हैं तो वर्क भी कैसे सर्वाइव करेगा, नॉवल भी कैसे सर्वाइव करेगा, ठीक है। तो जब वो रियलिटी है ही नहीं, वो रियलिटी के साथ चल ही नहीं रही है Virginia Woolf, तो क्या ही करेगी वो, है। तो क्रिटिसाइज किया। अब उसका रिस्पॉन्स था ये, Virginia Woolf को ये बात बुरी लगी और उसके रिस्पॉन्स में Mr Bennet and Mrs Brown, Mrs Brown फिर से एक फिक्शनल कैरेक्टर है, अपने व्यूज ये मिसेस ब्राउन के थ्रू बता रही है हमें, ठीक है। तो Mr Bennet and Mrs Brown. अब इसमें ये मॉडर्न राइटर्स जो है, कुछ मॉडर्न राइटर्स है, चार पांच गिने चुने, उनको ये इसमें क्रिटिसाइज करती है, ठीक है, मॉडर्न राइटर्स को। उसमें ये आर्नल्ड बेनेट भी है और दो चार राइटर्स और भी है, ये आपने देख लेना थोड़ा, इसको, इसको डिटेल में आप जाओगे, मैंने, मुझे सिर्फ इतना बताना है कि किस बारे में है, ठीक है। अब इसमें इसने एक लाइन बोली है, मैं पढ़ के बताता हूं आपको। जब आर्नल्ड बेनेट ने बोला कि रियलिटी तो है ही नहीं है आपके वर्क में, है ना, तो ये क्या कहती है, Mr. Bennet says that it is only if the characters are real that the novel has any chance of surviving. कि मिस्टर बेनेट कहते हैं कि अगर कैरेक्टर्स में रियलिटी है तभी नॉवल का कोई चांस है कि वो सर्वाइव करेगा, otherwise die it must, otherwise ये मर जाएगा, नॉवल खत्म हो जाएगा। अब ये आगे कहती है कि but I ask myself what is reality and who are the जजेस ऑफ रियलिटी। पर मैं खुद से पूछती हूं कि रियलिटी है क्या और कौन है वो लोग जो रियलिटी के जजेस हैं, ठीक है। तो मेन चीज ये, तो ये कहते हैं कि जब रियलिटी का ही पता नहीं है, there is no ultimate truth. अगर मैं कहूं कि for example if I say I like burger and you say I like pizza, तो अब आप बताओ वेदर बर्गर इज गुड और pizza is good. There is no final truth, there is no absolute truth, there is no absolute reality, right. तो ये बात शायद मैं किसी और लेक्चर में भी बोल चुका हूं, तो मैं तो खुद ही भूल जाता हूं मैंने क्या क्या पढ़ाया है। तो बात यह है कि अल्टीमेट ट्रूथ कुछ है ही नहीं, अल्टीमेट रियलिटी कुछ है ही नहीं, तो फिर हम कैसे मान लें कि क्या है। और Virginia Woolf ने एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बोली है, वो इसी, इसी वर्क में बोली है, लंबा है, तो उसमें उसने कहा है कि इन और about nine December 1910 human character changed. उसने ये बात बोली है, ठीक है, इसी वर्क में बोली है कि 1910 के आसपास ह्यूमन कैरेक्टर जो है वो चेंज हो गया, क्योंकि बहुत सारी चीजें बदल रही थी उस वक्त में, ठीक है। तो ये तो हो गया Mr Bennet and Mrs Brown का, ठीक है। एक नॉन फिक्शन वर्क इसका और है जिसके बारे में मैं थोड़ी सी बात करूंगा। Virginia Woolf का सब कुछ आपको क्लियर हो जाएगा इस वीडियो से, है ना, अंत तक बने रहो बस, और जो बीच में एड्स आती है उसको देख लो, वो थोड़ा सा रिफ्रेशिंग होता है बीच में, मेरा भी पैसा बन जाएगा। <laughs> चलो, Virginia Woolf, अब कहाँ पहुंचे थे हम? चलो थ्री गिनीज है ना, Three Guineas, G U I N E A S, 1938। अब ये क्या हुआ कि 1937 में पहले इसने एक नॉवल पब्लिश किया 1937 में, द ईयर्स, ठीक है। अब मैं इसकी कहानी आपको बताऊंगा। वैसे ये किसके बारे में था? पार्गिटर फैमिली के बारे में, P A R G I T E R, ठीक है, पार्गिटर फैमिली के बारे में ये बात थी द ईयर्स। लेकिन इसने क्या किया कि जब इसको धीरे-धीरे लगा कि वैसे ये नॉवल ऐसे था, नॉवल ऐसे मतलब नॉवल भी था और ऐसे भी था, ठीक है, इसमें फिक्शन भी था, नॉन फिक्शन भी था। तो इसने क्या किया, धीरे-धीरे जब इसको महसूस हुई ये बात, तो इसने दोनों चीजों को अलग कर दिया। जो नॉन फिक्शन पार्ट था उसको इसने टाइटल दिया ये वाला Three Guineas, ठीक है, इसको टाइटल दिया Three Guineas, जो नॉन फिक्शन था, और जो फिक्शन था वो ये है द ईयर्स। इतनी सी बात याद हो जाएगी, द ईयर्स 1937 में आया है वैसे ये। तो वैसे ये इकट्ठा ही वर्क नॉवल ऐसे है। परगिटर, परगिटर एक ब्रॉडली स्पीकिंग परगिटर एक मेन चीज है, बाद में ये 1977 में और भी पब्लिश किया गया इसको परगिटर के ही नाम से, है ना। तो परगिटर में शायद शायद ये दोनों चीजें होगी। तो परगिटर फैमिली की जो बात है वो इसमें है। तो जो द ईयर्स था ये इतना फेमस हो गया था उस टाइम पे, Three Guineas और ये द ईयर्स इतना फेमस था कि जो सोल्जर्स थे, इसके पॉकेट डिक्शनरी जैसे हमारी होती है, तो इसके पॉकेट जो एडिशंस थे वो भी आए और वो जेब में रखते थे सोल्जर्स वगैरह और उसको पढ़ते थे, है ना, इतना फेमस था ये द ईयर्स। तो फिक्शनल है ईयर्स, नॉन फिक्शन है Three Guineas. अभी Three Guineas की भी बात करेंगे कि इसमें क्या था, है ना। चलो तो इतना सा आप याद रख लेना, ठीक है। अब हम Three Guineas की बात करते हैं। नॉवल ऐसे था, ये ध्यान रखना है ना, ये Three Guineas कहीं मतलब क्वेश्चन आए तो Three Guineas को भी आप नॉवल ऐसे में ही कंसीडर करना है ना। वो क्वेश्चन के हिसाब से होता है ना कि वो क्वेश्चन किस तरीके से पूछते हैं, उस हिसाब से समझना इस चीज को। मैंने आपको टुकड़ों में तो बता ही दिया क्या है, है ना। तितली कहां से आ गई, चलो Three Guineas. अब Three Guineas में क्या है कि इसमें Virginia Woolf को एक सोल्जर है, वो एक लेटर लिखता है। लेटर में वो लिखता है, उस टाइम टाइम चल रहा था वर्ल्ड वॉर का, वर्ल्ड वॉर सेकंड 1937-8 के आसपास की बात है, यहां से वर्ल्ड वॉर सेकंड होना शुरू हो गया था। तो एक सोल्जर, एक एजुकेटेड सोल्जर का इसे लेटर आता है Virginia Woolf को, क्योंकि ये उस टाइम काफी फेमस थी, कि आप हमें बताइए कि हाउ टू प्रिवेंट वॉर, कि वॉर को कैसे रोका जाए। तो उस पर अपने कुछ विचार साझा करती है। दूसरी बात ये बात करती है एजुकेशन की। इस, इस वर्क में एजुकेशन और वॉर की बात हुई है, ठीक है, एजुकेशन एंड वॉर। कहीं भी क्वेश्चन आ जाए एजुकेशन और वॉर की किसमें बात हुई है, Three Guineas में, ठीक है। तो इसमें वॉर के बारे में बताती है अपने व्यूज की कैसे होना चाहिए, ठीक है। फिर एजुकेशन के बारे में दो क्वेश्चंस थे इसके पास, दो लेटर्स आए थे। एक लेटर में था कि हम विमेन के लिए जो विमेन जो कॉलेज होते हैं उसके लिए फंड हम कैसे रेज करें, कैसे हम विमेन कॉलेज को बनाएं। दूसरी चीज थी कि प्रोफेशनल लाइफ, विमेन की जो प्रोफेशनल लाइफ है, विमेन को प्रोफेशन में कैसे डाला जाए, ठीक है, उनको कैसे उनकी प्रोफेशनल लाइफ को इंप्रूव किया जाए, राइट। तो Three Guineas में ये Three Guineas का तीन क्वेश्चन यही है। पहला है हाउ टू प्रिवेंट वॉर, दूसरा है कैसे फंड रेज किया जाए विमेन्स कॉलेज के लिए, विमेन राइट्स की बात है, है ना। और तीसरा जो मैंने बताया आपको कि प्रोफेशनल लाइफ जो है विमेन की उसको कैसे इंप्रूव किया जाए। तो ये तीन क्वेश्चंस थे जिसका ये जवाब देती है इस वर्क में, Three Guineas में, जो कि नॉन फिक्शनल वर्क है और पार्ट है किसका, परगेटर का, और दोनों चीजें Three Guineas और द ईयर्स, द ईयर्स है आपका फिक्शनल, ठीक है, और बहुत फेमस थी ये, इसीलिए इसको सोल्जर्स पढ़ते थे, ठीक है, क्योंकि इसमें सोल्जर की ही बात की है, इसमें सोल्जर नहीं, इसमें वॉर की बात की है ना, क्योंकि, ठीक है, war, war and peace, war and peace किसका वर्क है? वॉर एंड पीस में पता नहीं कितने तो कैरेक्टर्स है, लियो टॉल्स्टॉय का है, शाबाश। अच्छा, Three Guineas की बात हो गई है ना। अब हमने नॉन फिक्शन एक हिसाब से खत्म कर दिया है कि ये किस किस बारे में बात कर रही है। अब हम आते हैं इसके फिक्शनल वर्क्स पे, जो कि बहुत फेमस है और इसकी क्रोनोलॉजी भी पूछी जा सकती है आपको। क्रोनोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले द वॉयेज आउट 1915, ध्यान रखना 1915 में पहला वर्क आया द वॉयेज आउट, और Three Guineas एंड ईयर्स जो है इसका वो लास्ट वर्क है ना, उसके बाद इसने कोई वर्क नहीं लिखा, वो 1937 और 8 में जो आए हैं, है ना, उसको आपने ध्यान रखना है। पहला वर्क द वॉयेज आउट, ठीक है। फिर आता है आपका नाइट एंड डे, ठीक है, 1919 में आता है ये, ठीक है। आपने ऐसे समझना कि नाइट और डे जो है ये दो कपल्स है, ठीक है, नाइट और डे, और 1919, 19 और 19 ये दोनों सेम सेम ही लग रहे हैं ना, तो ये भी दो कपल बन गए। इस तरीके से आप डेट याद रख सकते हो, ठीक है। फिर 1922 में Jacob's Room, 1922। अब जो Jacob's Room है, Jacob's Room में स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस की काफी बात की गई है, ठीक है, आएगा आप स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस। अब आता है आपका Mrs Dalloway, बहुत फेमस वर्क 1925, Mrs Dalloway, है ना। इसके बारे में क्या है, Mrs Dalloway एक 24 घंटे की स्टोरी है सिर्फ, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस इसमें कूट कूट के भरा है। स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस अगर आपको समझना है तो मेरी एक वीडियो है portrait of the artist as a young man पे, ठीक है, उसकी समरी मैंने बताई है, उसमें मैंने स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस की डिटेल में बात की है, ठीक है, कैसे वो शुरू हुआ, क्या वो चीज है रियलिटी में, तो उसको देख लेना सर्च करके आपने, ठीक है। तो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस सिंपल है कि आपका फ्लो, किसका फ्लो, आपके ख्यालों का। जैसे मान लो मैं कल रात को सो रहा था तो मुझे ना आजकल एक लड़की से प्यार हुआ हुआ है, तो क्या हो गया, जैसे सुबह मैं छः सात मतलब पाँच छः बजे के बाद जब मेरी नींद थोड़ी हल्की हल्की होने लगी तो एकदम से उसके सपने आने शुरू हो गए। जैसे बीच में मेरी ऐसे आंख खुल रही थी तो आंख जैसी बंद हो रही है फिर से उसका सपना आ रहा है, आंख खुल रही है बंद हो रही है फिर से उसका सपना आ रहा है, मतलब अगर बीच में खुल भी रही है, अगर मैं बंद भी कर रहा हूँ फिर भी वो सपना कंटिन्यू चल रहा है, ठीक है, उसका फ्लो नहीं टूट रहा है। तो एक हिसाब से वही है जैसे हमारे इंटीरियर मोनोलॉग्स होते हैं, ठीक है, हमारे हम सोचते रहते हैं। अगर हम इसकी यूलिसिस की बात करें, जेम्स जॉयस की, उसमें भी बहुत ज़्यादा है, और portrait of artist as a young man, उसमें भी बहुत ज़्यादा स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस है। Virginia Woolf में भी बहुत ज़्यादा स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस है। आप उस वीडियो को जरूर देखना, portrait, portrait of artist as a young man जो मैंने वीडियो बनाई है, ठीक है। तो Mrs Dalloway में भी ऐसा ही है, एक वुमन है, उसको जो उसका प्यार था वो मिलता नहीं है, शादी किसी और से हो जाती है, बाद में बहुत सारी दिक्कतें उसको सामना करना पड़ता है मेंटली। फिर वो देखती है उसके किसी पड़ोसी ने आत्महत्या कर ली, फिर वो सोचती है मैं भी आत्महत्या कर लूँ, क्या कर लूँ, क्या कर लूँ, क्या कर लूँ, लेकिन लास्ट में उसका कुछ हल नहीं निकलता है। हालांकि वो आत्महत्या नहीं करती पर फिर भी वो सर्वाइव नहीं कर पाती अपनी लाइफ में, एक हिसाब से वो परेशान है, है ना। तो उसकी जो कॉन्शियसनेस है, सिर्फ 24 घंटे की कहानी है ये, तो उसमें फ्लैशबैक्स बहुत है, ठीक है। उसमें वो अभी यहाँ है तो अभी वो सोच रही है, फिर वो पुरानी कहानी चल रही है, फिर वापस आ रही है प्रेजेंट में, फिर वो फिर से सोच रही है, फिर फिर से वो वापस जा रही है, ठीक है। वो है आपका ये। फिर आता है आपका to the light house, to the light house To the light house में भी स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस आपको काफी देखने को मिलेगा। एक फैमिली की कहानी है, दो चार भाई बहन है, वो लाइट हाउस पे जर्नी पे जा रहे हैं, एक और उनमें कोई एक और कैरेक्टर है, वो किसी का किसी की पोर्ट्रेट बना रही है, कुछ ऐसा ऐसा। एक बार क्वेश्चन आया था कि इसके थ्री पार्ट्स हैं, अब थ्री पार्ट्स मुझे अभी याद नहीं आ रहे, लेकिन हमने देख लेना है इसको कि इसके थ्री पार्ट्स कौन कौन से हैं। एक बार नेट में क्वेश्चन आया है कि थ्री पार्ट्स कौन, कुछ ऐसा है विंडो और कुछ ऐसा ऐसा है, ठीक है, विंडो वॉल जो भी है वो आपने देख लेना, डिटेल में जाया करो, जितने भी वर्क्स है इसके, इसकी डिटेल में जरूर जाना। 1927, उसके बाद ऑरलैंडो, बहुत बहुत famous work Orlando, Orlando a biography, Orlando a biography 1928 में ये आया, ठीक है। अब ऑरलैंडो की कहानी क्या है? ऑरलैंडो में थोड़ा सा जेंडर के बारे में बात है, सेक्सुअलिटी के बारे में। इसमें पहले एक लड़की होती है, फिर बाद में वो उसका जेंडर चेंज हो जाता है और बहुत कितने सैकड़ों साल तो वो जीता है, और पहले उसको किसी से प्यार होता है जब वो लड़की थी, फिर जब लड़का बन जाता है, फिर उसको कोई और किसी मतलब अपोजिट जेंडर से प्यार हो जाता है। तो जेंडर जुंडर का काफी कुछ है ना, सेक्सुअलिटी का, देख लेना इसको भी, पढ़ लेना एक बार। लास्ट वर्क इसका है द वेव्स। अब वेव्स तो मैंने आपको बताया कि एक बहाव है, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस हमारे ख्यालों का एक बहाव है बस, ठीक है, इन लहरों की तरह द वेव्स। तो 1931 में ये आता है हमारा, ठीक है। तो इसमें छह कैरेक्टर्स हैं, छह कैरेक्टर्स हैं जिनके बारे में बात हुई है, ठीक है। इसमें इंटीरियर मोनोलॉग्स वगैरह भी है, ठीक है। तो मोनोलॉग तो आपको पता ही क्या है, जो एक सिंगल स्पीच होती है। इंटीरियर मोनोलॉग है, हो गया जो आपके अंदर एक आप इंटीरियर वो स्पीच चल रही है, आप स्पीच दे रहे हो खुद को ही अंदर ही सोच रहे हो, सोच रहे हो, सोच रहे हो। एक दो तीन चार पाँच छः सात, इतने ही वर्क्स है इसके। ये सात वर्क्स तो आपको बिल्कुल क्रोनोलॉजी में याद रखने हैं, ठीक है। कुछ भूला तो नहीं हो ना मैं, ठीक है, इतना ही है। तो ये वर्क्स आपको बिल्कुल टिप्स पे होने चाहिए, कौन सा वर्क पहले है कौन सा बाद में। जितने भी डी एच लॉरेंस है या फिर टी एस एलियट है, Virginia Woolf है, ऐसे जो जेन ऑस्टन है, इन सबके आपको नॉवेल्स बिल्कुल फिंगर टिप्स पे होने चाहिए कि कौन सी कब आई है, ठीक है, किसके बाद क्या आया है, ठीक है। तो ये आपको याद होना चाहिए। अब मैंने आपको और क्या बताना था, सब कुछ ही बता दिया है ना। इसके ना एक दो और वर्क्स है, प्रोफेशन फॉर विमेन याद रख लो ऐसे ही, और modern fiction. Profession for women एक वर्क है, नॉन फिक्शन ही होगा ये भी, और modern writers, modern fiction sorry है ना, मॉडर्न फिक्शन, ये आपने याद रखना है। और जो a room of one's own जो मैंने आपको वर्क बताया, इसका लेक्चर्स थे वैसे दो कॉलेज थे, विमेंस कॉलेज थे कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के अंडर आते हैं, न्यूनहम कॉलेज है एक और दूसरा है गर्टन कॉलेज, ठीक है। तो इसमें इसने कुछ लेक्चर्स दिए थे, तो उन लेक्चर्स का फिर ये a room of one's own वो बना, ठीक है। तो वैसे इसके लेक्चर्स थे, ऐसे कोई इसने वर्क भी तो बाद में पब्लिश हुआ, ठीक है। तो Virginia Woolf मुझे लगता है कि अब सब कुछ ही हो गया है कवर इसका, अब क्या ही बचा है। आपको मैंने इसका क्रिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू भी बता दिया, Feminism से रिलेटेड भी बता दिया, आपको मैंने इसके वर्क्स भी बता दिए, वर्क्स में क्या क्या है, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस में बता दिया, सब कुछ ही बता दिया। तो Virginia Woolf पे अगर आपने ये वीडियो ध्यान से सुनी है, ध्यान से नोट डाउन की है हर चीज़ और इसको रिवाइज।